नमस्कार, Jyotish ek divya prakash channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Vastu Shastra के अनुसार तिजोरी और अलमारी को कौन सी दिशा में रखना चाहिए। दोस्तों, घर में रखी गई किसी भी वस्तु का व्यक्ति के जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ता है। यदि आपके घर में रखी गई किसी भी वस्तु का सही दिशा में होना आपके जीवन पर गहरा असर होता है। यदि ऐसा ना हो तो हमें इसके नकारात्मक प्रभाव देखने को मिलते हैं। घर में तिजोरी और अलमारी को सही दिशा में रखा होने से आपके घर में पैसे का आवागमन सुचारू रूप से चलता रहता है। धन का प्रवाह बना रहने के साथ-साथ स्थायित्व भी रहता है। घर में पैसा टिकने लगता है। लेकिन अगर आपके घर में तिजोरी और अलमारी की जगह सही ना हो तो आपको आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ सकता है। Vastu Shastra के कुछ तरीकों से हम जान सकते हैं कि हमारे अलमारी और तिजोरी की दिशा ठीक है या नहीं। जैसे आपकी कमाई से ज़्यादा खर्च होना, पैसा आता है परंतु तुरंत खर्च हो जाता है, दवाएं पर बहुत ज़्यादा खर्च होना, किसी भी तरीके से बचत नहीं हो पाना और ना चाहते हुए भी शॉपिंग और घूमने आदि में खर्च होना, ये सभी कारण बताते हैं कि आपके घर में वास्तु के अनुसार तिजोरी और अलमारी की दिशा ठीक नहीं है। Vastu Shastra में घर में इस्तेमाल होने वाली प्रत्येक वस्तुओं के लिए अलग-अलग दिशाएं बताई गई है। वास्तु में बताया गया है कि दिशाओं के अनुसार वस्तुएं रखने से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और घर में धन का सुचारू रूप से आवागमन होता है। खुशहाल जीवन के लिए कीमती वस्तुओं और धन को सुरक्षित रखना बेहद ज़रूरी होता है। दोस्तों, वास्तु के अनुसार धन का जोन उत्तर दिशा होता है। यही कारण है कि उत्तर को धन के देवता यानी कुबेर की दिशा माना जाता है।
वास्तु के अनुसार धन को सुरक्षित रखने के लिए और प्रगति के लिए कुछ उपाय बताए गए हैं, वह इस प्रकार है। सबसे पहले अलमारी को दक्षिण दिशा में इस तरह से रखें कि उसका मुंह उत्तर दिशा की ओर खुले। यदि अलमारी का मुंह उत्तर दिशा की ओर ना खुल पाए तो उसका मुंह पूर्व दिशा में हो तो भी शुभ रहता है। घर में धन के आवागमन को सुनिश्चित करने के लिए यह बेहद ज़रूरी है उत्तर दिशा को ऊर्जायमान तथा सकारात्मक एवं प्रभावशाली बनाएं। इसके लिए दीवार के रंगों और पर्दों में दिशा के अनुकूल बदलाव करके भी हम इसे ऊर्जायमान बना सकते हैं। जल तत्व उत्तर दिशा का प्रतिनिधित्व करता है, इसलिए यह बेहद ज़रूरी है कि धन के प्रवाह को बनाए रखने के लिए आपके घर में जल तत्व उत्तर दिशा में ही हो। इसके अलावा एक बात और ध्यान में रखनी चाहिए कि उत्तर दिशा बहुत ज़्यादा साफ सुथरी हो और वहाँ पर कोई भी फालतू सामान ना रखें। इस दिशा में नीला, काला, हरा रंग अच्छा प्रभाव देता है। लाल रंग का प्रयोग उत्तर दिशा में कभी भी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, इन उपायों का इस्तेमाल करके हम अपने धन को सुरक्षित रख सकते हैं। अगली जानकारी के लिए जुड़े रहे मेरे चैनल Jyotish ek divya prakash से। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।